तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक्जाम पैटर्म के बारे में और किस तरीके से आप प्रिपेर कर सकते हो उसके बारे में ठीक है तो आपको पता ही है कि 949 पोस्ट कोट के तहर्ट जो है वो जेवे की आपकी 200 पोस्टे निकली है तो especially new candidates के लिए ये वीडियो है कि इसमें हम जो है वो detailed syllabus discuss करेंगे जो अभी तक जो है वो previous pattern रहा है उसको analyze करते हुए उसके बाद जो है वो exam pattern के उपर बात करेंगे सबसे पहले ठीक है फिर detailed syllabus और फिर किस तरीके से आप prepare कर सकते हो इसके लिए best way में तो आप उस तरीके से जो है वो तैयारी अच्छे से कर सकते हो तो वीडियो को शुरू से लेके लासक जरूर देखेगा बड़ उससे पहले December में बहुत सारे लोगों का जो है वो HPJIT का exam है तो इसके लिए जो है वो test series हमने launch की है प्रिक्षय app पर link में डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है तो वहाँ पर आप coupon code यूज़ कर सकते हो जिससे आपको 50% का डिरेक्टली जो है वो discount मिल जाएगा 149 के around आपको जो है वो पंदरा मोग test मिल रहे हैं जिसमें पांच जो है वो special test है special in the sense की आपको जो है उसमें अलग से HTML C++ पर जो है वो topic उन topic जो hard topic होते हैं उन पर जो है वो आपको questions मिलेंगे तो जरूर एक बार check out किज़े का link में ने description में डाल दिया है दीके सबसे पहले बात करते है exam pattern की ठीक है कोई भी जेवे का exam हो exam pattern जो है वो आपको same रहता है बट अगर आप ऐसे candidate हो जिसने अभी तक जेवे का exam नहीं दिया है या फिर आपको clear नहीं है कि किस तरीके से जो है exam pattern रहता है तो 949 post code है और यहां पर जो है वो 170 multiple choice question आपसे पूछे जाएंगे 170 question होगे एक question जो है वो half marks का होगा यानि कि आपके पास 85 number का paper जो है वो पूछा जाएगा ठीक है इनमें से अगर बात करें सबसे पहले section की तो आपके पास सबसे पहला section जो है जो इसमें importance जिसकी यहां पर जो है वो आपसे data पूछा जाता है पूरे computer के questions पूछे जाते है पहले यह होता था exam में कि जो आपके questions होंगे वो basic computer से related होंगे बटब ऐसा नहीं है आपसे कुछ भी पूछा जा सकता है क्योंकि यहां पर qualification आपकी मांगी गई है वो plus two मांगी गई है ठीक है तो plus two level तक का जितना भी computer का syllabus रहता है जिसको मैं आगे discuss करूँगा detail में वो सारा इसमें जो है वो पूछा जाएगा तो आपको वो सारा पढ़ना है ठीक है अब यह नहीं है कि आप यह बोलोगे कि हमारा 817 जो है वो C++ या HTML उसमें जादा आया था तो आप basic नहीं पूछा जाएंगे computer section से ठीक है उसके बाद second जो आपका area रहेगा वो रहेगा general knowledge including general knowledge of हिमाचल प्रदेश, current affairs, everyday science, logic science, general English and general Hindi of metric standard ठीक है तो 50 question जो है वो आपके इस से पूछे जाएंगे 10 आपके English के हो जाएंगे 10 हिंदी के हो जाएंगे plus आपके GK कुछ आपके science वगरा के question जो है व वो होती आपकी return examination की, आप return सबसे पहले clear करोगे उसके बाद जाते हो आप typing test में, typing test जो है वो 30 word per minute आपको speed चाहिए या तो आप English में typing test दे सकते हो या फिर Hindi में दे सकते हो, दोनों में आपको देने की जरूरत नहीं है, हिंदी में दीजिए या फिर English को choose कर लिजिए, अग अगर आप English में देते हो, तो 30 word per minute आपकी typing speed होने चाहिए, और अगर आप Hindi में देते हो, तो 25 word per minute आपकी speed होने चाहिए, ठीक है, 10 minute का आपको time मिलता है, लास्ट में मैं दिखाऊंगा आपको sample paper जो typing test का होता है, जो नए candidate है, उनके लिए especially बाकियों को तो पता ही है, 817 दे के लोग आपको पता है, यह typing test की preparation करते करते, बहुत पता लग गया है, तो test आपका qualifying nature का होगा, ऐसा कुछ नहीं है कि आपकी वहाँ पर merit लगी, सिरफ आपको qualify करना है, 10 minute के अंदर आपको speed निकालनी, 30 word per minute की, और उसके बाद आप qualify हो जाओगे, तो यह पूरा रहने वाल ह और उसके बाद आपकी documentation होती है, तीन stages में basically आपका यह exam होता है, बट में जो है, वो written है, उसके बाद आपका typing test है, तो यह I think आपको समझ आ गया होगा, अब चलते हैं syllabus के उपर, देखें, syllabus जो है, वो दो parts में divide होता है, 817 के बाद तो खासकर दो parts में divide कर दिया गया है, इस बट अब advanced computer में आप मान लिचे C, C++ बाकी जो मैं आपको syllabus बताऊंगा, वो सारा कुछ आपको read करना है, ठीक है, तो syllabus को अच्छे से देख लिजेगा, पढ़ने का तरीका, आपको मैं पहले discuss कर लेता हूँ, कि एक एक chapter को जो है, वो आपके notes अपने अलग से बनाने, कोई आ market में, जो fundamental की books हैं, वो बिल्कुल basics ही है, ठीक है, उसमें से आपके question आगे, तो आगे नहीं आएंगे, तो नहीं आएंगे, for example, अरिहन्त आपने पिछली बार 817 में देख लिया होगा, तो आपको क्या करना है, जिस तरीके से आपको तयारी करने है, जो भी मैं सलेबस ठीक है, तो इस तरीके से अगर आप करोगे, तो ही जाकर जो है, वो आपको benefit मिलेगा, चलिए शुरू करते हैं, इसलेबस के उपर, ठीक है, सबसे पहला जो है, वो आपका fundamental basic of computer है, ठीक है, I hope आपको दिख रहा होगा, अगर नहीं दिख रहा है, तो आप एक बार सुन pen, digital camera, output devices के बारे में, monitor और video, printer, plotter, speaker, ठीक है, कितने type के printer होते हैं, कितने type के plotter होते हैं, यह सारी चीज़े आपको पता होने चीए, ठीक है, keyboard, mouse, scanner, ठीक है, कौन-कौन से हैं, किसने जो है, वो इनका विश्कार किया था, ठीक है, जो आपका mouse है, उसको, उसका विश्कार कि mouse, ठीक है, तो mouse के बारे में, जितनी भी detail आपको मिलती है, कि किसने बनाया था, पहला mouse कोन सा था, different types of mouse कोन से होते हैं, वो सारी आपके पास, जो है, वो होनी चाहिए, इसी तरीके से जो है, वो आपकी तयारी हो पाए, ठीक है, उसके बाद, concept of computer memories, जैसे primary, RAM, RAM, ROM, storage devices, secondary memory, hard disk CD, DVD, pen drive, unit of memory, nibble, bits, bytes, kilobytes, megabyte, gigabyte, terabyte, ठीक है, तो यह सारी चीज़ें जो है, वो आपको पता होनी चाहिए, यह तो मैंने detail में बता दिया, आपको देखिए, यहाँ पर लिखा हो गया है, detail में आपको मैंने बताया है, ठीक है, यह सारी चीज़ें करनी है, उसके बाद आता ह आपका introduction of MS, ठीक है, windows, basic concept of operating system, आपको operating system के बारे में पता होना चाहिए, detail में, and its functions, desktop, icon and desktop, my computer, recycle bin, taskbar, start menu, menu selection, using mouse, ठीक है, यह सारी चीज़ें आपको पताना चाहिए, for example, आपसे कुछ पूछ ले जाएगा, कि start menu में जो है, वो यह चीज़ कैसे आप, जो है, वो find out करोगे, question कोई भी पूछा जा सकता है, ठीक है, 817 को देखकर आपको लग गया होगा, तो इसलिए मैंने detailed syllabus आपके लिए निकाला है, जो की plus 2 तक का है, तो आपको बहुत जारा beneficial यह रहेगा, running and application, setting system, date and time, window explorer, to view file, folders, directories, ठीक है, creating, rename, or deleting of files, ठीक है, file or folder को आपके इस तरीके से create करोग तो इस तरीके से जो है, वो आपका दूसरा section जो है, रहने वाला है, पहला section आप बिल्कुल basic पढ़ोगे, उसके बाद आप जाओगे, windows के पर, windows related सारी चीज़े जो है, वो आपको पढ़नी है, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, फिर आता है आपका digital literacy, advanced, handling of, ठीक है, overhead projects, digital screens, जै जिसे introduction of network, तो network जब introduction करोगे, तो आपको पूरा networking के बारे में पढ़ना है, ठीक है, classification of networking, जिसे land, man, when, pen, यह मैं आपको पहले भी कराया था, ठीक है, differences of networks, ठीक है, यह सारा chapter जो है, वो आपका network का होगे, उसके बाद introduction to internet, internet, history of internet, आपको पढ़नी है, browsing internet, through various search engines, such as google के बारे म आपको पता होनी चीए, yahoo के बारे में, bing के बारे में, और email से related, आपको सारी चीज़े जो है, वो पता होनी चीए, ठीक है, तो जब आप लिखोगे, तो यह सारी चीज़े आपको, book में, अगर मिलती है, तो ठीक है, नहीं मिलती है, तो आपको internet पे सर्ज करना है, ठीक है, इंसर्टिंग, word art, clip art and pictures, pages setting, superscript और subscript ठीक है, MS Word के बारे में आपने पढ़ना है, MS PowerPoint के बारे में आपने पढ़ना है, Excel के बारे में आपको पढ़ना है, ठीक है, ये सारी चीज़े जो है, वो आपको करने, उसके बाद आता है आपका, computer and its application, ठीक है, ये अब आपका जो है, थो binary or decimal, conversion between binary and decimal number system, ठीक है, किस तरीके से आप conversion करोगे, binary को decimal में, decimal को binary में, ये चीज़े जो है, वो आपको पढ़ना है, ठीक है, system software और application softwares क्या होते हैं, ये भी आपको पढ़ने, web browsing क्या होती है, ठीक है, multimedia on the web क्या होते है, web search engines कौन-कौन होते हैं, email, transmission media, जैसे कि guided media, twisted pair, coaxial cable optical fibers, ठीक है, unguided transmission media, जैसे radio waves, microwaves, satellite, wifi, network classification, land man, when pen, ये सारी चीज़े जो है, वो आपको पढ़ने है, ठीक है, वैसे मैंने जब 817 पर ये सारी चीज़े जो है, वो करवाई थी, बस थोड़ा साम वहाँ चुके थे, कि हमने जो है, वो advanced level का थोड़ा नहीं पढ़ा था, तो ये चीज़े सारी आपको पढ़ने है, फिर आपका concept of desktop publishing, ठीक है, application of DTP, comparison of DTP with word processing, introduction to page maker, creating a new publication होता है, using page maker, saving of file page maker, ठीक है, ये page maker के बारे में आपको जो है, वो सभी कुछ जो है, वो पढ़ना है, उसके बाद understanding photoshop, photoshop से related भी question पूछा जाता है, classification of image, bitmap, vector image, उसके बाद images type, images size, resolution creating a digital collage, ठीक है, उसके बाद working with files, toolbox, drawing with pen tool, creating, brush file, ठीक है, और stocking section, layers, transforming and typing, rotating, cropping, flipping, images, ये सारी चीज़े जो है, वो आपको पढ़ने है, सबसे बैस रहता है कि अगर आपके पास computer है, या फिर आप किसी computer center में जाते हो, तो वहाँ पर इन चीज़ों को जो है, आपका होता है, कि इस तरीके से आपको जो है, वो photoshop use करना है, तो वो सारी चीज़े जब आप open करोगे, तो आपको जो है, वो ज्यादा benefit यहाँ पर मिलेगा, पिर यहाँ पर computer networks आपको पढ़ने है, ठीक है, its advantages or disadvantages, network operating system and its features, आपको network operating system होते है, उसके features पढ़ने है, overview and history of Linux, Linux kernel, Linux resources, advantages of Linux, creating and viewing files, basic shell concepts, shell commands, ठीक है, IO, read direction, pipelines, vi editor, cyber loss, यह सारी चीज़े आपको जो है, वो read करनी है, उसके बाद window NT and its advantages, difference between Linux and Windows NT, Linux firewall and its types, managing storage devices, understanding basic disk concepts and manage system disks, ठीक है, और फिर उसके बाद logical volume concepts and managing logic columns, swap space, mount point view, यह सारी चीज़े जो है, वो आपको पढ़ने है, ठीक है, फिर आपको coral draw करना है, ठीक है, यह भी आपका, उसमें, जो है, वो syllabus में दिया गया है, plus two तक के, but ऐसा नहीं है, कि आपके वाद पीछे पूछा नहीं गया, तो अब भी नहीं पूछा जाएगा, various components of coral draw क्या होता है, window, tools, जो है, coral draw के कौन-कौन से होता है, graphics और saving files, उनको करना, और coral draw को जो है, वो आप किस तरीके से, जो है, वो handle करेंगे, most important difference between xhtml और html, तो यहाँ पर html का अगर नाम आया, तो इसके बारे में detail में आपको जो है, वो पढ़ना है, ठीक है, किस तरीके से html में क्या-क्या चीज़े जो है, वो basic मनाई जाती है, कोई pictures आप कर रहे हो, तो क् insert करोगे, fundamental of PHP, its advantages, variables, data types, operators, scope of variables, control program, flow, decision settlement, and looping statement, तो यह सारी चीज़े जो है, वो आपको पढ़ना है, इसके अलावा, C language, C++, ठीक है, और Python, जो Java होती है, उसके बारे में भी आपको अच्छे से जो है, वो read करना है, तो उसले बस यह मत सोचेगा, छोटा है, आप छोटी सी क किताब लेकर जो है, उसको cover कर लोगा, ऐसा कुछ नहीं है, जब आप इसके notes बनाओगे, तो अच्छे खासे notes इसके बनेंगे, और आपको जो है, वो अच्छा खासा confidence भी जो है, वो अपने उपर रहेगा, ठीक है, जब आप written clear कर लेते हो, उसके बाद आते हो, आप typing में, इस तरीके का format कुछ देखने को मिलता है, ठीक है, तो 10 minute की आपके पास timing होती है, और उसके बाद 30 word per minute आपको type करने पड़ते है, यानि कि 10 minute में आपको 30 की speed निकालनी पड़ती है, ठीक है, इस तरीके का आपके पास यहाँ पर पूरा paragraph दिया होता है, और यहाँ पर stocks भी लि आपको सिर्फ यह paragraph टाइप करना पड़ता है, ठीक है, तो यह चीज जो है, आप याद रखेगा, पांस टॉक्स का जो है, वो एक word होता है, ठीक है, तो एक word जब आप 5 टाइप कर दोगे, तो आपका एक word जो है, वो count हो जाएगा, ठीक है, तो यह चीजें जो है, वो याद कर सकते हो, वीडियो पसंद आई हो, तो लाइक जरूर कीजेगा, शेर जरूर कीजेगा, ठैक्स पूर वाचिंग, बहुत जल्दी मिलेंगे नेक्स टोड़े के साथ,